नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। दुनिया बटी हुई है, ये बटी हुई दुनिया किन मुद्दों को चुनेगी और कैसे जुड़ेगी ताकि एक बेहतर दुनिया बन सके, ये बहुत मुश्किल काम होता है। G 20 भी इसी का उदाहरण है। क्या हुआ, क्या हुआ, क्या कैसे आगे बढ़ रहा है, इस पर हम बात करने के लिए हमारे साथ हैं एडिटर इन चीफ प्रबीर। प्रबीर, अभी G 20 की बैठक हुई, सब कुछ निकला उसके बाद, और G 20 को हम लेकर सोचते हैं कि दुनिया की जितनी समस्याएं हैं वो वहाँ पे साझी की जाएंगी, उनसे कुछ निकल कर आएगा, तो इसको आप कैसे देखते हैं, क्या निकला उनसे?
देखिए, पहली बात तो G 20 इसलिए नहीं बना था कि दुनिया के हर मुद्दे को हल करेगी।
हम्म। हम्म, हम्म।
उसके लिए कुछ चीज़ों के लिए सिक्योरिटी काउंसिल है यूनाइटेड नेशंस की, और मुख्य मंच हर चीज़ की यूनाइटेड नेशंस ही मान के चलना चाहिए, क्योंकि इस पे सब देश शिरकत कर सकते हैं, करते हैं, और इसी को एक कहते हैं ग्लोबल सिस्टम को चलाने के लिए इसी को माना गया था द्वितीय महायुद्ध के बाद।
हम्म।
तो G 20 एक क्राइसिस, इकोनॉमिक क्राइसिस से जब हम निकल रहे थे दुनिया में, तब G 20 को एक क्लब के तरह बनाया गया था जिस पे कुछ मुल्कों को शामिल किया गया है। वो भी किनको शामिल किया गया है, किस किनको शामिल नहीं किया गया है, इसके कोई ऐसे कोई चुन के नहीं हुआ था, न कि इसमें किसी की सम्मति ली गई थी, बल्कि कुछ एक दो मुल्क मिलके ये लिस्ट तैयार करके लोगों को बुलाया था।
हम्म।
तो इसको इस तरह से बहुत बड़ा अहमियत नहीं देनी चाहिए, पर इसको यहाँ पर समझना चाहिए कि एक इकोनॉमिक जो क्राइसिस दुनिया में बीच-बीच पे आती है, उसके चर्चा करने के लिए जो मुख्य क्या कह सकते इकोनॉमीज़ है वो रहे, और जो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ है, जो उठ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, वो रहे।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
इसके तहत G 20 का गठन किया गया था। इस वक्त साफ है G 20 इस बार पूरी तरह से असफल रहा। कोई ऐसी चीज़ इसमें डिस्कशन के डिस्कशन के तहत कोई निष्कर्ष में नहीं पहुंचा। और दुनिया के सामने एक बहुत बड़ा चुनौती जो है वो यह है कि क्लाइमेट चेंज जिसे कहते हैं, पेरिस चुक्ति जो सब लोगों ने उस वक्त स्वीकार कर लिया था, उससे अमेरिका इस वक्त मुकर गया और 19 देशों की इस बात पर सहमति होने के बावजूद पेरिस एग्रीमेंट को लेकर G 20 में कोई बातचीत नहीं हो पाई, न भी ना कोई निष्कर्ष निकला।
हम्म, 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 हम्म। हम्म।
इस वक्त लग रहा है जो कुछ मुल्क ख़ास तौर से अमेरिका वो नहीं चाहते कि सब देश मिलके आर्थिक जो संकट है दुनिया के दुनिया के सामने, जो मुद्दे दुनिया के सामने है, उसके कोई इस तरह से चर्चा हो, बल्कि इस वक्त अमेरिका तो ख़ास तौर से चाहता है कि जो भी वो सही समझ रहे हैं वही नीति सब उनके कहने पे मान ले।
हम्म
और जो ग्लोबल व्यवस्था है, चाहे वो सिक्योरिटी काउंसिल हो, चाहे वो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की जो स्थापना हुई है जिस पे ट्रेड संबंधित सब मसले उस पर आए, ये सब उनको नज़रअंदाज करके दरकिनारे करके अमेरिका कह रहा है मैं जो कह रहा हूँ वही होगा, चाहे चीन के साथ हो, चाहे Iran के साथ हो, चाहे रूस के साथ हो।
हम्म हम्म
तो ये इसको देखते हुए G 20 अभी भी इस क्या किस लिए प्लेटफॉर्म है वो समझ में नहीं आ रहा है।
हम्म
सिर्फ इतनी बात ज़रूर है कि क्योंकि बहुत सारे मुल्क जो एक अहमियत रखते हैं अर्थनीतिक तौर पे वहाँ मिल रहे हैं, तो वो कम से कम G 20 की साइडलाइंस पे कुछ बातचीत कर रहे हैं, उसकी शायद ज़्यादा अहमियत है।
हम्म हम्म तो ये सर क्या कहते हैं, हम जैसे कभी कभी सुन लेते हैं जी सेवन जैसा शब्द आ जाता है, फिर ये G 20 आ गया, एमर्जिंग इकॉनमी बैठेंगी, आपस में बात करेंगी, क्लाइमेट चेंज का बातें होती हैं, और जिस तरह की दुनिया है जिसमें अमेरिका हस्तक्षेप, अमेरिका का ज़्यादा प्रभाव है, चीन का ज़्यादा प्रभाव है, और इन सब कुछ जगह जो इसके बगल में जो यहाँ पे इसी बैठक में जो साइड लाइन में बैठकें हुई, मल्टीलेटरल, बाइलेटरल, ये सब मिलकर के चीज़ों को कैसे मतलब प्रभावित करें या आगे क्या दिखता है आपको इनसे?
देखिए, जब कोई मेजर क्या कहते हैं निष्कर्ष पे ये 20 मुल्क नहीं जा पा रहे हैं, तब दुनिया तो स्थिर नहीं रहेगी, तो एक आपस में बातचीत करेगी, आपस की जो स्वार्थ है उनको लेके, क्या सहूलियत है उनको लेके।
हम्म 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 हम्म
तो अब दुनिया में कौन सी मुख्य मुद्दे हैं जो सबको एक हिसाब से सबको चिंतित कर रहा है?
हम्म
एक तो ये है Iran और अमेरिका के बीच में जो इस वक्त तनाव है, जिसमें ड्रोन गिराया गया, अमेरिका का ड्रोन Iran के पानी में गिरा या तो Iran गिराया, ये जो एक मुद्दा है।
हम्म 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 हम्म
और दूसरा इकोनॉमिक जो जंग एक तरह से कह सकते हैं रूस अमेरिका और चीन में, चीन के बीच चल रहा।
हम्म
हुआवे के बारे में हम जिक्र कर चुके हैं, हुआवे को लेकर और भी चीज़ों को लेकर ट्रेड वार जो अमेरिका घोषित किया है, जिसमें हिंदुस्तान के ऊपर भी उन्होंने ट्रेड वार घोषित किया है, इन सब चीज़ों को लेके तो इसमें ख़ास तौर पे Iran पे कोई निष्कर्ष पे नहीं पहुँचे।
हम्म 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 हाँ। हम्म हम्म
इसमें कोई हम नहीं देख सकते देख सकते कि कोई इसमें फ़र्क पड़ा है G 20 में, या कोई साइडलाइंस पे भी कोई इस पे बारे में बातचीत लग तो रहा नहीं कि इसमें कुछ हुआ है।
हम्म हम्म
एक ज़रूर बात हुआ है कि अमेरिका और चीन के बीच में कुछ जो है संबंध सुधरने की संभावना दिख रही है, क्योंकि ट्रंप ने कहा कि मैं प्रेसिडेंट शी के साथ बात करने के लिए तैयार हूँ और ट्रेड वार को उन्होंने कुछ हद तक कम किया है। हुआवे पर सैंक्शंस, कुछ सैंक्शंस हटाने की बात उन्होंने किया है, पर ये तभी कार्यान्वित होगी, कार्यकारी होगी जब ये दो मुल्क के प्रेसिडेंट्स मिलेंगे।
हम्म
कब मिलेंगे ये नहीं मालूम, शायद जल्द ही मिले।
हम्म
नॉर्थ कोरिया में इन्होंने पहलकदमी की है, एक बहुत बड़ा पहलकदमी है कि पहली बार कोई अमेरिकन अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है नॉर्थ कोरिया में पैर रखा, हालांकि एक पैर ही रखा वहाँ पे, जो डिमिलिटराइज्ड जोन है तो उस पर आगे जाके नॉर्थ कोरिया में एक पैर रख के वापस आ गए। पर यह भी एक बहुत बड़ी बात है, एक हाँ एक कह, कह सकते हैं एक सिंबॉलिक रूप में उसकी एक कम से कम अहमियत तो है, महत्व है।
प्रतीकात्मक रूप से। हम्म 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 महत्व है।
तो ये तो एक तरह रही। हिंदुस्तान की एक बहुत बड़ी कोशिश थी कि इसको एक टेररिज्म के रूप में कुछ बातें करी जाए और इसको दूसरे मुल्कों के लाया जाए। मुझे नहीं लगता कि हिंदुस्तान की जो पाकिस्तान केंद्रित Foreign Policy नज़र आता है इस वक्त, हर जगह पे जाके टेररिज्म टेररिज्म हिंदुस्तान के या Modi जी की शब्दों में ये तो टेररिज्म सिर्फ पाकिस्तान को करार देना है, तो वो कहीं चल नहीं रहा इस वक्त, क्योंकि सब अपने अपने चीज़ों में उलझे हुए हैं।
हम्म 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 हम्म
तो इसके लिए अमेरिका का मतलब टेररिज्म Iran है सिर्फ, ठीक है, हिंदुस्तान का मतलब पाकिस्तान है सिर्फ, तो दूसरे मुल्कों का आइसिस है।
हम्म
तो ये सब देखते हुए ये टेररिज्म का जो ये करना चाहते, मुझे नहीं लगता कि ख़ास इसमें जिसको कहते हैं ट्रैक्शन, हिंदुस्तान को बहुत ट्रैक्शन इस पर मिल रहा है।
हम्म हम्म
तो भारतवर्ष इस हिसाब से बहुत ज़्यादा कुछ किया नहीं, पर यह बात ज़रूर है कि हर बाइलैटरल ट्राइलैटरल में बहुत सारे ट्राइलैटरल बाइलैटरल में हम भी शामिल रहे, तो उससे क्या निष्कर्ष निकला वो साफ नहीं है इस वक्त। इंडिया और अमेरिका के संबंध में खास फ़र्क अभी भी नज़र नहीं आ रहे हैं। पॉम्पियो यहाँ आए थे, जो बातचीत किया उससे कुछ निकला नहीं, और बाद में भी अमेरिका का इस वक्त निगाह ख़ास तौर से हमारे ऊपर है नहीं लगता है।
हम्म
और Iran के तेल लेके जो हम चाहते थे, क्योंकि Iran के तेल अगर हमारे पास नहीं पहुंच पाता सैंक्शंस की वजह से, अमेरिका के सैंक्शंस की वजह से, हमारा इकोनॉमी पर एक बहुत बड़ा धक्का पहुंच सकता है, क्योंकि हमें ज़्यादा मूल्य पे वही तेल और कहीं से ख़रीदना पड़ेगा।
हम्म हम्म
तो उस पर लगता नहीं कि अभी भी कुछ सोल्यूशन निकला है।
हम्म
ये ज़रूर है कि एस फोर हंड्रेड का जो अमेरिका धमकी दे रही थी कि अगर आप एस फोर हंड्रेड Russia से ख़रीदोगे तो आपके ऊपर का हम और कार्रवाई कर सकते हैं, ये हो सकता है, वो हो सकता, लगता नहीं उसमें भी कोई फ़र्क पड़ा है, क्योंकि इंडिया इस वक्त एस फोर हंड्रेड को छोड़ने के रवैया से रवैया में नहीं है।
हम्म हम्म
और इसीलिए ये जो ट्रेड और एस फोर हंड्रेड लेके जो तनाव हिंदुस्तान के और अमेरिका के बीच में भी है, लगता नहीं इसका कोई ट्राइलैटरल सोल्यूशन निकला। पर अमेरिका को हमने कहा है कि ट्रंप आए हिंदुस्तान में या एक समिट किया जाए ट्रंप के साथ, तो देखना पड़ेगा उस पर कोई फ़र्क पड़ता नहीं। इस ख़ास चीज़ तो यह है ट्रंप के लिए चीन और Iran.
हम्म
Iran के साथ जंग ट्रंप नहीं चाहता, नहीं तो उसकी प्रेसिडेंशियल जो सेकंड टर्म है वो शायद डूब जाएगा, तो इसीलिए शायद वो जंग नहीं चाहते।
हम्म हम्म हम्म
पर कहाँ ले जा ले जाना चाहते समझ समझना मुश्किल है, क्योंकि अमरीकी फ्यूचर Foreign Policy जो पूरी तरह से ट्रंप केंद्रित हो गया है और एक देश को प्रेडिक्ट करना हो सकता थोड़ा मुश्किल हो, एक इंसान को प्रेडिक्ट करना और भी मुश्किल है।
हम्म करना मुश्किल होता है।
इसीलिए इस Foreign Policy को हम इस वक्त जो है कहाँ कैसे जाएगा ये समझना थोड़ा मुश्किल है।
हम्म एक बात आता है प्रवीण कि ये बहुत एमर्जिंग इकॉनमी का एक संगठन है जो मिलता है और हम देखते हैं अर्थव्यवस्थाएं जो इमर्जिंग हो रही हैं और स्थिति यह है कि एक फ़ीसदी लोगों के पास दुनिया की आधे से अधिक संपत्तियां हैं। जब ऐसी स्थिति है तो क्या लगता है कि ये स्थिति आती कैसे हैं, आई कैसे हैं जब सब लोग मिल के बैठ के बात ही करते हैं? तो इनका ये जो G 20 जैसी जो संस्थाएं होती हैं, संगठन होते हैं, ये पूरी तरह से असफल नहीं हो गई हैं, आपको नहीं लगता?
सफलता इस चीज़ के लिए कभी जी फाइव हो, जी सेवन हो, जी एट हो या G 20 हो, इन चीज़ों को डिस्कस करने के लिए कभी इसका गठन नहीं हुआ था।
हम्म
यह तो सिर्फ इन मुल्कों के बीच में जो कह सकते जंग की माहौल ना बने और आर्थिक जंग ना हो, इसके लिए इनका एक क्या कहते हैं रोल है।
हम्म
और ख़ास तौर से आर्थिक संकट अगर दुनिया में है, जो 1998 में ईस्ट एशियन मुल्कों के लेके हुआ था, जिसमें साउथ ईस्ट एशिया भी शामिल था, और इसके बाद 2008 में जिसमें लेहमन ब्रदर्स को डूबने के बाद एक बहुत बड़े पैमाने पर दुनिया में एक बैंकिंग सेक्टर का, फाइनेंशियल सेक्टर का क्राइसिस था, इनमें इन लोग क्या भूमिका निभाएंगे, सिर्फ एक सीमित इनका क्षेत्र रहा है।
हम्म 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 हम्म
और ख़ास तौर से G 20 का इसीलिए निर्माण करना ज़रूरी था कि जी फाइव में से शायद चीन को बाद में शामिल करने की बात हो सकती थी, रूस को शामिल कर शामिल किया था, इसके बाद निकाल दिया।
हम्म
तो ये वेस्टर्न मुल्कों की एक क्लब था जो कि नाइनटीन नाइन्टीज़ के बाद निकला था, हम ही दुनिया को चलाएंगे, तो वो संभव नहीं था।
हम्म हम्म हम्म
चीन इतनी बड़ी इकोनॉमी के रूप में निकली, इसके बाद हिंदुस्तान का इकोनॉमी बहुत बड़ा इकोनॉमी है, ब्राज़ील एक बहुत बड़ा इकोनॉमी लेके चल रहा है, रूस का इकोनॉमी इतना छोटा तो है नहीं और उसकी सामरिक शक्ति भी उसके पास है।
हम्म
तो ब्रिक्स, इप्सा, ये सब जो बन रहा था, इससे लगा कि फिर जो है इनसे इनकी जो अलग क्लब्स बन रहे हैं तो हमारे हाथ से दुनिया के बागडोर निकल जाएगी।
हम्म हम्म निकल हाँ।
इसके लिए जो वेस्टर्न बड़े नेशन है, मुल्क है, उन्होंने कहा G 20 सबको बुला के हम कुछ नीतियाँ पालन करना चाहते हैं। मैंने कहा था ईस्ट एशियन क्राइसिस से शुरू हुआ है ये, और ये जो है 2008 में लगा कि सबको बुला के ऐसे संघ जो क्या कहते हैं, ऐसे संकट, आर्थिक संकट से इसे कैसे उभरे, इस पे इनइक्वालिटी के लिए इनका गठन, निर्माण या बातचीत कभी हुई नहीं है।
हम्म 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 हम्म। पुतिन ने कहा कि उदारवाद खत्म हो चुका है, लोग बहुसंस्कृतिवाद को नहीं मान रहे हैं, मल्टीकल्चरलिज्म को, और संरक्षणवाद की तरफ, प्रोटेक्शनिज्म की तरफ जा रहे हैं। इस पर आपकी क्या राय है?
इस पुतिन ने जो कहा एक बहुत बड़ा लंबा उनका वक्तव्य है, उस पर हर चीज़ पे नहीं जाते, सिर्फ इस बात पे टिप्पणी कर सकते हैं कि इस वक्त ग्लोबलाइजेशन के नाम पे जो कुछ मुल्कों ने अपना राजनीति, अर्थनीति थोपना चाहा, वो इस वक्त लगता है कमज़ोर हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये जो ग्लोबलाइजेशन, WTO, ये सब जो प्लेटफॉर्म्स थी, लग रहा है बैंक्स जो अब चाह रहे थे कि फाइनेंशियल लिबरलाइजेशन से हर देश की अर्थनीति पे वो कब्जा करे, ये प्रोजेक्ट इस वक्त लगता है कि डामाडोल में है, ख़त्म नहीं हुआ है, डामाडोल में सिर्फ है।
हम्म
और इसके खिलाफ जो शक्तियाँ बढ़ रही है इस वक्त, वो भी ऐसे शक्तियाँ हैं जो कि आप कुछ हद तक फाशिस्ट कुछ जगहों पे कह सकते हो, उग्र राष्ट्रवादी कह सकते हो, इस ये भी कोई अच्छा शक्तियाँ नहीं उभर के आ रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
ये बात ज़रूर है कि एक चीज़ हम कह सकते हैं कि ग्लोबलाइजेशन के नाम पे जो कुछ मुल्क, माने जो पहले से ही भी कहा, दुनिया पर पूरा अपना कब्जा रखना चाहते थे या कब्जा करना चाहते थे, पुनर्स्थापन नियो कॉलोनियल फ्रेमवर्क को करना चाहते थे, तो वो इस वक्त लगता है क्राइसिस में है।
हम्म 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 हम्म
अब क्या उससे निकलेगा, भला निकलेगा, खराब निकलेगा, देखने वाली बात है।
शुक्रिया प्रबीर हमसे बातचीत करने के लिए। ग्लोबलाइजेशन के नाम पे जिनका प्रभुत्व था वो टूट रहा है। बहुत कुछ देखेंगे तो G 20 से शायद यही निकलता है कि नई शक्तियाँ उपज रही हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.